बिहार सरकार को बड़ी राहत मिली है। जातीय आधारित गणना पे पटना हाई कोर्ट का फैसला आ गया है। हम बात करेंगे नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा से। जातीय आधारित गणना पर से रोक हटा दी गई है। बिहार सरकार को बड़ी राहत मिली है। क्या बीजेपी के लिए झटका है?
देखिए, ये राहत कहाँ है? इनकी नीयत में खोट और सही ढंग से माननीय न्यायालय को अपने विषय नहीं रखने के कारण लोग रोक लगा था। भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, हम लोगों ने तो समर्थन कर करके जातीय जनगणना का निर्णय लिया था, लेकिन अंदर कुछ बाहर कुछ, अपने विषय को ढंग से रखना नहीं, मकसद से भटकने लगना, तो लोगों ने गया माननीय न्यायालय में और माननीय न्यायालय अगर जो उसको समीक्षा के लिए रोका तो संवैधानिक संस्था पर तो इनका किस तरह का कमेंट आया था, क्या-क्या वक्तव्य दे रहे थे। भारतीय जनता पार्टी तो हमेशा संविधान को मानने वाला है और संवैधानिक संस्था के निर्णय का स्वीकारने वाला है।
तो विजय चौधरी हैं, नीतीश के करीबी मंत्री हैं, वह कह रहे हैं कि बीजेपी जातीय आधारित गणना में बाधा उत्पन्न कर रही थी। जो लोग इस पर रोक की मांग को लेकर जो हो रहा था जातीय आधारित गणना, इस पर रोक की मांग को लेकर जो लोग हाईकोर्ट गए थे, याचिका दायर किए, तो उनका इतिहास जान लीजिए।
विजय चौधरी जी बड़े विद्वान आदमी हैं, इतने बेबस लाचार हैं कि उनकी विद्वता उनके ही अंदर घुलते रहती है। वो भी तो सरकार में थे, क्यों भूल गए? वो भी तो साथ बैठ के निर्णय किए थे। अंदर और बाहर यही हम कह रहे हैं ना कि नीयत में खोट रहने से इनका मामला हर चीज जाके न्यायालय में फंसता है और लोग उसका लाभ उठाता है। अरे भारतीय जनता पार्टी उसका समर्थन किया था कि नहीं? और जातीय जनगणना के नाम पर आपने जनादेश का अपमान करके चोर दरवाजे से जिस जंगल राज को बुला करके गुंडा राज और माफिया राज स्थापित किया, लॉ एंड ऑर्डर सुरक्षा में जातीय जनगणना का क्या इंतजार है? शिक्षा में जो घोर अराजकता का शिकार हो गया शिक्षा और स्वास्थ्य, सिंचाई के लिए हाहाकार है, सड़क की गति रुक गई, इसमें जातीय जनगणना के लिए क्या इंतजार है? ये पूरी तरह से शासनिक प्रशासनिक तौर पर फेल हो रहे हैं, लोगों को भटकाने के लिए, बहाना ढूँढने के लिए, और इन्हीं के लोग ये नौटंकी करते हैं, ये नाटक करते हैं। आज देखें ना, शराबबंदी, पूर्ण शराबबंदी की बात करेंगे और सत्ताधारी दल के घर में ही शराब सबसे ज्यादा मिल रहा है। सत्ताधारी दल के लोग ही जो शराब बनाते और बेचवाते हैं वो उम्मीदवार बनते हैं।
नीयत में खोट है। जमीन माफिया में देखिए, बालू माफिया में देखिए, सब सत्ता से जुड़े लोग हैं। तो माननीय विजय चौधरी जी इस सब पर बोल पाएंगे, है हिम्मत?
अच्छा,
कल जोड़ के खड़ा रहने वाले व्यक्ति बिहार की प्रगति की बात न करें। भारतीय जनता पार्टी छाती ठोक कर डंके की चोट पर निर्णय लेती है, जो कहती है वो करती है।
कोर्ट के फैसले का स्वागत करते हैं।
और हम कोर्ट के फैसला को स्वागत और स्वीकार नहीं करेगा जिसको संविधान में विश्वास नहीं होगा। आज कोर्ट का निर्णय आता है, संवैधानिक संस्था सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स, इस पर कौन कमेंट करता है? जो संविधान मानने वाले लोग नहीं हैं। क्यों छटपटाहट में जाते हो और बड़ा बड़ा बयान देते हैं? जरा पूछिए इन लोगों से।
अच्छा, सरकार का तर्क है कि जातीय आधारित गणना होगी तो इससे ये पता चलेगा कि कमजोर वर्ग की वास्तविक संख्या कितनी है और उस वास्तविक संख्या के आधार पर सरकार को विकास योजनाओं को बनाने में मदद मिलेगी।
अच्छा, ये तैंतीस बरस के बाद दोनों को याद आया, तैंतीस बरस तक क्यों याद नहीं आया? जब लोगों का विश्वास खत्म हो गया, लॉ एंड ऑर्डर समाप्त हो गया, भ्रष्टाचार चरम पर पहुंचा, तो सोचे कि कुछ मुद्दा खोजें, जनता की कल्याण करने का, गरीबों का उत्थान करने का तैंतीस वर्ष में क्यों ख्याल नहीं आया? माननीय मुख्यमंत्री जी, यही तो हम लोग विधानसभा के आसन से भी पूछते थे कि भ्रष्टाचार चरम पर है, प्रशासनिक अराजकता चरम पर है, चिंता करिए। लेकिन चिंतन की जगह नहीं है, चतुराई से राजनीति करनी है, चालाकी से राजनीति करने वाले चालक नहीं बनते, चालाक बनते हैं और ये समाज में बड़ा एक्सीडेंट कराएंगे।
तो ये थे हमारे साथ पूरे मामले पर बातचीत करते हुए नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा। दरअसल पटना हाई कोर्ट का बड़ा फैसला आया है, जातीय आधारित गणना पर से रोक हटा दी गई है। बिहार में जातीय आधारित गणना होगी, 80 परसेंट काम पूरा हो गया है। चार मई को पटना हाईकोर्ट ने इस पर अंतरिम रोक लगाई थी। दरअसल केंद्र सरकार के मना करने के बाद बिहार सरकार 500 करोड़ रुपया खर्च करके बिहार में खुद से जातीय आधारित गणना करा रही थी। इस पर रोक की मांग को लेकर पटना हाईकोर्ट में याचिका दायर की गई थी। याचिकाकर्ताओं के वकील ने कहा था कि बिहार सरकार को जातियों की गिनती का अधिकार नहीं है, सो ऐसा करके संविधान का उल्लंघन किया जा रहा है। उन लोगों का तर्क ये भी था कि इस दौरान जातीय आधारित गणना के दौरान जो है लोगों के कामकाज के बारे में योग्यता का ब्यौरा मांगा जा रहा है, ये उनकी गोपनीयता के अधिकार का हनन है और जो 500 करोड़ रुपए बिहार सरकार खर्च कर रही है ये टैक्स के पैसों की बर्बादी है। तो चार मई को पटना हाईकोर्ट ने इस पर अंतरिम रोक लगाई थी। कुल छह याचिका दायर की गई थी, लेकिन आज जो है वो बड़ा फैसला आया है और सभी याचिकाओं को खारिज कर दिया गया है। बिहार में जातीय आधारित गणना होते रहेगी और बिहार सरकार का तर्क है कि ये जो हम लोग करा रहे हैं इससे कमजोर वर्ग की वास्तविक संख्या क्या है इसकी जानकारी मिलेगी और उस आधार पर योजनाओं को बनाने में मदद मिलेगी। कैमरा पर्सन विशाल राय के साथ शशांक कुमार, ABP news, पटना।